Hello everyone, I hope you all are doing well. Last के दो लेक्चर्स में हमने पढ़ा है active and passive voice. I hope आपने वो वीडियोस देखे हैं और अच्छे से रिवाइज किया है। आज हम पढ़ने वाले हैं Direct Indirect Speech. इसको हम नरेशन भी बोलते हैं। तो let's start from here. हमें किसी को कोई बात बतानी है तो उसको बताने के, रिपोर्ट करने के क्या वेज होते हैं। रिपोर्ट करना मतलब कहीं पे कुछ हुआ, किसी ने कुछ बोला, हम उस बात को किसी और को बता रहे हैं। तो इसके कौन से दो वेज होते हैं? पहला, we can repeat the actual words spoken by a person. मतलब हम एग्जैक्टली जो उस पर्सन ने बोला उसको रिपीट कर दें। ये है हमारे पास पहला वे। दूसरा क्या है? We can report the words spoken by a person in our own words. मतलब हम उसके एग्जैक्ट वर्ड्स यूज ना करके अपने वर्ड्स में उसको एक्सप्लेन करें कि वहां पे उसने क्या बोला था। एग्जाम्पल से समझते हैं। Let's suppose Aman and Naman are watching a cricket match between India and England. Aman और नमन दो फ्रेंड्स हैं, वो इंडिया और इंग्लैंड का क्रिकेट मैच देख रहे हैं। अमन ने नमन को कुछ बोला। अब आपका काम है उस बात को किसी को बताना कि अमन ने नमन को क्या बोला था। तो दो वेज हैं। Aman said, Aman said India is playing extremely well. उस टाइम अमन ने क्या बोला होगा? इंडिया बहुत अच्छा खेल रही है। या तो आप उसको डायरेक्टली ऐसे बोलोगे कि India is playing extremely well. Second way क्या है? Aman said that India was playing extremely well. हम इस बात को तब जो हुई उसे अब बता रहे हैं कि अमन ने कहा India was playing extremely well, India उस टाइम अच्छा खेल रही थी। इसको और अच्छे से समझेंगे। हम्म, लेकिन उससे पहले आपने इन दोनों ही सेंटेंसेस को देखा है। अब सबसे पहले हम समझेंगे इन दोनों में डिफरेंस क्या है। उसके लिए थोड़ा क्लोजली ऑब्जर्व करते हैं। सबसे पहले देखते ही आपको क्या डिफरेंस फील हो रहा है। एक, you can clearly see quotation marks जो यहाँ पे नहीं है। सेकेंड थिंग, चलो पहले कोटेशन मार्क को ही मार्क करते हैं। कोटेशन मार्क क्या है? Direct Speech में हम कोटेशन मार्क्स का यूज करते हैं सिग्निफाई करने के लिए कि ये जो कोटेशन के बीच में लिखा हुआ है ये एग्जैक्ट वर्ड्स हैं स्पोक्स पर्सन के, जिसने भी ये बात बोली थी। बट हम Indirect Speech में ऐसा कहीं पे यूज नहीं करते। सेकेंड चीज जो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे वो है ये कॉमा। यहाँ पे आपको सेड के बाद कोई कॉमा नहीं मिल रहा। ये भी हम सिर्फ Direct Speech में यूज करते हैं, इनडायरेक्ट में नहीं करते। ये तो है जो हमें देखते ही समझ में आ रहा है। बाकी दो चीजें जो बात बोली गई है उसको वर्ड बाय वर्ड पढ़ के तब समझ में आएगी। जैसे इसमें क्या यूज किया, India is playing extremely well, verbatim, मतलब वर्ड बाय वर्ड हमने एग्जैक्टली वही चीज बोली जो अमन ने वहां पे उस टाइम बोली थी। बट यहाँ पे हमने क्या किया, पैराफ्रेज, मतलब हमने अपने अकॉर्डिंग उन चीजों को थोड़ा चेंज कर दिया। तो Direct Speech में हम एग्जैक्ट वर्ड्स यूज करते हैं और इनडायरेक्ट में हम पैराफ्रेज कर देते हैं उसको। नेक्स्ट, अभी तक सिर्फ मीनिंग की बात हो रही है, बट आप उसके अंदर नोटिस करोगे यहाँ पे क्या यूज किया है हमने, इज, और यहाँ पे क्या यूज किया है, वॉज। क्योंकि जब हम इसको Direct से इनडायरेक्ट में चेंज कर रहे हैं तो टाइम का डिफरेंस आ गया। टाइम का डिफरेंस मतलब टेंस का भी डिफरेंस आएगा और प्रोनाउंस का डिफरेंस आएगा। क्यों? क्योंकि जो बोल रहा था वो अपने खुद को उस सिचुएशन में रख के बोल रहा था, बट अब हम उसके बारे में बता रहे हैं, तो दो चीजें क्लियरली चेंज होंगी। हालांकि इसमें हमने प्रोनाउन नहीं देखा क्योंकि यहाँ पे हमने प्रोनाउन नहीं नाउन यूज किया है। इसको हम थोड़ा और डिटेल में बाद में देखेंगे, बट ओवरऑल हम टेंसेस का चेंज देखते हैं और प्रोनाउंस का चेंज देखते हैं। किसमें? Indirect Speech में। Direct Speech में हम एग्जैक्टली सेम लिख देते हैं, वहां कोई चेंज नहीं होता। अब हमने थोड़ा ये आइडिया लिया कि हमें क्या डिफरेंसेस दिखे। Now we will look at exactly what direct speech and indirect speech are. Direct speech is quoting the exact words spoken by the speaker, जो भी किसी ने बोला उसके एग्जैक्ट वर्ड्स को कोट करना, including the specific punctuations, even the punctuations, uh, जो स्पीकर ने यूज की हम उनको भी सेम रखते हैं। बट Indirect Speech में क्या होता है, रीफ्रेजिंग, मतलब अपने अकॉर्डिंग चेंज कर देना, क्या स्पीकर के वर्ड्स को किसमें, इन आवर ओन वर्ड्स, हमारे खुद के वर्ड्स में उसको चेंज कर देना। But remember that we have to retain the original meaning, मतलब जो स्पीकर ने एग्जैक्टली बोला था उसका मीनिंग हमें कुछ नहीं चेंज करना है, वो हमें रिटेन करके रखना है। अब हम देखेंगे Direct Indirect Speech में हर टाइप के सेंटेंस में क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। सबसे पहले टाइप के सेंटेंस हमारे होते हैं असर्टिव सेंटेंसेस। इसमें हम कोई फैक्ट या ओपिनियन स्टेट कर रहे होते हैं, मतलब बता रहे होते हैं। जैसे I am happy, simple सा स्टेटमेंट है, मैं खुश हूँ। किसने कहा? He said I am happy. तो हमने यहाँ पे कोटेशन मार्क्स यूज किए हैं, Direct वर्ड्स उसके बताए हैं, तो ये कौन सा स्पीच हो गया? Direct Speech. जब हम इसको इनडायरेक्ट में बोलेंगे तो हमने क्या बोला? He said that he was happy. इसमें आपको कुछ चेंजेस मिलेंगे। एक तो कोटेशन हटा के हमने क्या लगाया? That. आई किसमें चेंज कर दिया हमने? ही में। एम किसमें चेंज हो गया? वॉज में। आगे का हमने सेम रखा है। तो ये है हमारा इनडायरेक्ट। अभी इसको देख के घबराना नहीं है कि कितने सारे चेंजेस हो रहे हैं, हम आगे पढ़ेंगे। अभी सिर्फ हम समझ रहे हैं कि कितने टाइप के सेंटेंस होते हैं और उनमें कैसे चेंज हो रहे होते हैं। अभी हम सिर्फ ओवरव्यू ले रहे हैं, डिटेल में आगे की स्लाइड्स में हम कवर करेंगे। सेकेंड टाइप के सेंटेंस होते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। इसमें हम क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं, जैसे are you coming with me. इतना पार्ट देखिए, किसी ने, she asked, she इसने पूछा किसी से जो वहां पे उस टाइम प्रेजेंट होगा, are you coming with me, क्या तुम मेरे साथ आ रहे हो। जब हम इसको इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो क्या बोलेंगे? She asked, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम, तो हम क्या यूज करते हैं ऐसे टाइम में? आस्क्ड। फिर इफ यू, अब ये जो यू है वो उस टाइम प्रेजेंट था, अब ये हमें इस टाइम बात बता रहा है, तो हमने यूज किया I was coming with her. Her क्यों? क्योंकि शी कौन थी? वो लड़की जिसकी बात हो रही है, तो वहां पे हम उसके लिए प्रोनाउन क्या यूज करेंगे अब? हर। नेक्स्ट टाइप के सेंटेंस होते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। इसमें हम कोई स्ट्रॉन्ग इमोशन एक्सप्रेस कर रहे होते हैं, जैसे what a beautiful day, what a beautiful day, she exclaimed what a beautiful day. ये क्या हो गया हमारा? Direct speech. जब हमने इसको इनडायरेक्ट में चेंज किया तो क्या बना? She exclaimed that it was a beautiful day. बाकी पार्ट पूरा सेम है। She exclaimed that it was a beautiful day. Fourth type के सेंटेंस होते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। इसमें कोई कमांड या रिक्वेस्ट की जाती है, जैसे ही कमांडेड क्लोज द डोर। उसने ऑर्डर क्या किया? डोर क्लोज करने के लिए। जब हम इसको इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो क्या बनेगा? He commanded to close the door. अब आपको चारों ही सेंटेंसेस में देख के लग रहा होगा कि कुछ ना कुछ डिफरेंट है। एक बार उसको ध्यान से समझते हैं क्या है। Direct जो हमारे असर्टिव सेंटेंस थे उसमें हमने किसका यूज किया था? दैट का। बाकी चीज तो अलग रूल से चेंज होगी, अभी सिर्फ एक चीज पे फोकस कर रहे हैं हम। इंटेरोगेटिव में हमने if use कर लिया, एक्सक्लेम्ड मतलब एक्सक्लेमेटरी वाले में हमने फिर से that use किया, और इंपेरेटिव में हमने टू। आगे की स्लाइड्स में हम सबका डिफरेंस समझेंगे, अभी हमने सबका ओवरव्यू एक ले लिया है। Now reporting. अब सारी देखिए, पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हमारा स्ट्रक्चर क्या होने वाला है। हम सबसे पहले असर्टिव सेंटेंसेस सबसे सिंपल होते हैं, इसलिए हर टाइप की चीज़ पहले असर्टिव में समझेंगे, उसके बाद उन्हीं रूल्स को हम इंटेरोगेटिव, एक्सक्लेमेटरी और इंपेरेटिव सेंटेंसेस में लगाएंगे। लेकिन हर सेंटेंस के बेसिक जो स्ट्रक्चर होता है पहले हम वो समझ लेते हैं। तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। What is a reporting verb and a reported speech? पहले सेंटेंस को देख लेते हैं। She said I am tired. इस सेंटेंस में क्या क्या यूज हुआ है? एक तो सेड और I am tired. इन दोनों से अब हम समझते हैं रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच। क्या होता है? वर्ब जो इंट्रोड्यूस करे, क्या इंट्रोड्यूस करे? जो भी कहा जाने वाला है उसको, उसको हम बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। और समझते हैं, it indicates that someone has spoken और कम्युनिकेटेड समथिंग। मतलब ये हमें बताता है कि किसी ने कुछ कहा है या कम्युनिकेट किया है, कुछ तो बोला है। ये वर्ड्स जो हमें बताएं कि आगे कुछ कहा गया है, वो क्या होते हैं हमारे रिपोर्टिंग वर्ब्स। एग्जाम्पल क्या है?
Said, asked, told, claimed, explained, announced, सबका मतलब ही एक तरह से यही है कि कुछ कहा गया है। सेड मतलब उसने कहा, आस्क्ड मतलब पूछा, टोल्ड मतलब बताया, क्लेम्ड मतलब दावा किया, एक्सप्लेन्ड मतलब समझाया और अनाउंस मतलब कुछ अनाउंसमेंट की। इन सब में ही हमें पता चल रहा है कोई बात कही गई, कहने का वे अलग था बट कहा गया, तो वर्ब हो गया एक तरह से ये। तो जो वर्ब हमें बताएं कि आगे क्या कम्युनिकेट किया जा रहा है, उन वर्ब्स को हम बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। इसमें भी आप देखो यहाँ पे क्या यूज किया हमने, सेड, आस्क्ड, एक्सक्लेम्ड और कमांडेड। ये सारे वर्ड्स हमें बता रहे हैं कि आगे कोई बात कही जा रही है, इसलिए हम इनको क्या बोलेंगे, रिपोर्टिंग वर्ब। अगला पार्ट होता है सेंटेंस का रिपोर्टेड स्पीच। ये क्या होता है? It conveys content of what was said. Exactly जो कहा गया था वो कंटेंट जो होता है, जो हमें बताए, उसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। जैसे I am tired, ये उसने कहा था, जब हमने इसको चेंज किया तो ये क्या बन गया था, she was tired. तो एग्जैक्टली जो बात कही गई वो तो यही है ना, तो ये जो बात बताई गई उसको हम बोलेंगे रिपोर्टेड स्पीच। जो हमने उसके वर्ड्स रिपोर्ट किए उसको बोलेंगे हम रिपोर्टेड स्पीच। इसमें हम यूजुअली देखते हैं changes in pronouns, tenses and other things just to fit in context of the reporting. मतलब जो कहा गया है उसको थोड़ा सा चेंज करके उस कंटेक्स्ट में फिट करना, उसको हम बोलेंगे रिपोर्टेड स्पीच। तो जो सेकेंड पार्ट हुआ वो क्या होगा हमारा, रिपोर्टेड स्पीच। जो बोला गया उसको हमने बताया कि एग्जैक्टली क्या कन्वे किया गया था स्पीकर के द्वारा, तो उसको हम बोलेंगे। हम्म, तो रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच हमने समझ लिए हैं। आगे के स्लाइड्स में हम इन्हीं के बेसिस पे सीखेंगे कि Direct से इनडायरेक्ट में कैसे चेंज करते हैं। लेट्स लुक एट, सबसे पहले हम इन दोनों को पढ़ेंगे और उसके बाद टेंसेस और words denoting nearness of time and position, ये कैसे चेंज होता है इसको समझेंगे। So let's start with personal pronouns and possessive adjectives. पूरा ऐसे पढ़ने वाले हैं, बट उससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि पर्सनल प्रोनाउंस और पॉजेसिव एडजेक्टिव एग्जैक्टली हैं क्या। Just to give you the background, personal pronoun and possessive adjective. Personal pronoun क्या होते हैं? जो प्रोनाउंस हम किसी पर्सन की प्लेस पे यूज करें उनको हम बोलते हैं पर्सनल प्रोनाउन। पर्सन क्या होते हैं? पर्सन हमारे इंग्लिश में थ्री टाइप्स के हो सकते हैं। थ्री टाइप्स के हो सकते हैं। पहला फर्स्ट पर्सन, मतलब जो बात कर रहा है, the person speaking. Second, second person, जिससे वो फर्स्ट पर्सन बात कर रहा है वो सेकंड पर्सन हुआ। और थर्ड पर्सन कौन होता है? पर्सन स्पोकन ऑफ, मतलब किसी तीसरे बंदे की जो बात होगी, किसी तीसरे पर्सन की बात हो रही है जो वहां पे at the moment present नहीं है, जब ये दोनों डिस्कशन कर रहे हैं तो वो पर्सन कौन होगा? Third person.
ये हो गया हमारा पर्सन के बेसिस पे डिफरेंस। अब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस क्या होते हैं इनको देखते हैं। एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है ये, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है। वर्ब से पहले जिस जो यूज किया जाए नाउन या प्रोनाउन वो होता है हमारा सब्जेक्ट, और उसके बाद में जो यूज हो वो होता है हमारा ऑब्जेक्ट। इसके बेसिस पे अगर कोई प्रोनाउन सब्जेक्ट वाले पार्ट में आ रहा है तो उसको हम बोलते हैं सब्जेक्ट प्रोनाउन, और अगर कोई प्रोनाउन ऑब्जेक्ट वाले पार्ट में आ रहा है तो हम उसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट प्रोनाउन। सब्जेक्ट प्रोनाउन किस किस टाइप के होते हैं? I, we, you, he, she, it और दे। इसी को जब हम ऑब्जेक्ट वाले पार्ट में यूज करेंगे तो क्या चेंज हो जाएगा? आई को हो जाएगा me, we, us, you same रहता है, ही हो जाएगा him, she, her, it, it और दे, देम। ये है हमारा पर्सनल प्रोनाउन का पार्ट। अब हम देखते हैं पॉजेसिव एडजेक्टिव। किसी भी चीज़ की ओनरशिप या पजेशन शो करने के लिए जिन वर्ड्स का हम यूज करते हैं उनको हम बोलते हैं पॉजेसिव एडजेक्टिव। ये दो टाइप के हो सकते हैं, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। वो किसी और के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं अपनी बात को पूरा करने के लिए। जैसे my bag, मेरा बैग है, सिर्फ माय अगर हम बोल देंगे तो बात कंप्लीट नहीं होगी, हमें एक और नाउन का यूज करना पड़ेगा इस बात को पूरा करने के लिए। ज-, या फिर his pen, तो इनमें हमें दो चीज़ों का यूज़ करना पड़ा, माई के साथ एक और नाउन यूज़ किया, हिज के साथ एक और नाउन यूज़ किया, तब जाके बात पूरी हुई। इनको हम बोलते हैं डिपेंडेंट एडजेक्टिव्स। दूसरे होते हैं इंडिपेंडेंट एडजेक्टिव्स। इंडिपेंडेंट एडजेक्टिव्स, इसमें हमें किसी और वर्ड की, नाउन की स्पेशली ज़रूरत नहीं होती। जैसे this pen is mine, mine के बाद हमें कुछ और नहीं बोलना पड़ा, इसलिए ये इंडिपेंडेंट है। तो ये है हमारा पॉजेसिव एडजेक्टिव। इनको हम first person, second person, third person में समझते हैं। फर्स्ट पर्सन क्या है? जो उस टाइम पर्सन बोल रहा है, या तो वो सिंगुलर हो सकता है आई, अगर मैं बात कर रही हूँ कहीं पे तो मैं अपने लिए क्या यूज करूंगी वर्ड आई। अगर मैं सब्जेक्ट में यूज कर रही हूँ, I am studying, suppose ऐसे हमने कुछ यूज किया, तो आई मैं यहाँ पे यूज करूंगी ना, तो ये क्या हो गया हमारा सब्जेक्ट हो गया। बट अगर मैं अपनी ही बात को ऑब्जेक्ट के पार्ट में कुछ बोल रही हूँ, जैसे this bag belongs to me, अब मैंने अपने बारे में जो बात बताई वो ऑब्जेक्ट में बोली है, तो मैंने उसकी जगह क्या यूज किया, ऑब्जेक्ट प्रोनाउन जो है मी। अगर हम फर्स्ट पर्सन में, मतलब एक एज अ ग्रुप हम कलेक्टिवली कोई बात कर रहे हैं, तो हम अपने लिए क्या वर्ड यूज करेंगे, वी। कब? जब वो सब्जेक्ट में यूज होगा, यानी इस पार्ट में जब यूज होगा तो होगा we, but अगर ऑब्जेक्ट में हम उसका यूज करेंगे तो वो चेंज हो जाएगा us. They are talking about us, तो अस हो गया हमारा ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन। सेकेंड पर्सन कौन होता है? जब दो लोग बात कर रहे हैं तो उसमें जो बोल रहा है वो जिससे बात कर रहा है, तो जो सेकेंड पर्सन वहां पे है उसके लिए हम यूज करते हैं यू। उसका सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट कहीं भी हो वो यू ही रहता है।
ठीक। देन आते हैं हमारे थर्ड टाइप है थर्ड पर्सन्स। ये कौन होते हैं? अगर हम दो लोग बात कर रहे हैं, मैं अगर बोल रही हूँ तो मैं हुई फर्स्ट पर्सन, मैं जिससे बोल रही हूँ वो हो गया सेकेंड पर्सन, लेकिन हम दोनों किसी और की बात कर रहे होंगे जो हमारी कॉन्वर्सेशन में इस टाइम नहीं है, तो हम उसको क्या बोलेंगे? थर्ड पर्सन। तो वो थर्ड पर्सन कौन से हो सकते हैं? ही अगर हम किसी मेल की बात कर रहे हैं, she for female, it usually for non living things और एनिमल्स, एंड दे अगर हम किसी प्लूरल की बात कर रहे हैं। ये कब होगा? जब हम उसके बाद सब्जेक्ट में कर रहे होंगे। ये कब होगा? जब हम उसकी बात सब्जेक्ट में कर रहे होंगे। बट अगर इसी को हम ऑब्जेक्ट में यूज करेंगे तो ही चेंज हो जाएगा हिज में, शी, हर, इट, इट ही रहता है, और दे, देम। ठीक है, ये सब हो गए हमारे सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट के प्रोनाउंस। बट अगर हम इन्हीं के पोजेशन की बात करेंगे तो क्या यूज करेंगे? आई, मेरी कोई चीज है तो माय या माइन यूज करेंगे। हमारी कोई चीज है तो आर या आर्स। तुम्हारी यू की कोई चीज है तो योर या योर्स। ही की कोई है तो हिज, शी का है तो हर एंड हर्स, इट का इट्स, दे का देयर एंड देयर्स। ये हमने अभी समझा है एग्जैक्टली पर्सनल प्रोनाउन और पॉजेसिव एडजेक्टिव्स होते क्या हैं। अब इनको हम यूज करना सीखेंगे डायरेक्ट इनडायरेक्ट सेंटेंसेस में। एक बार सेंटेंस का स्ट्रक्चर बना के देखते हैं। पहला होता है हमारा subject, then verb and then object. Subject एक सेंटेंस में फर्स्ट चीज है ना, तो हम इसको फर्स्ट लिख लेते हैं, दूसरी ऑब्जेक्ट है। अब समझते हैं, जब भी सेंटेंस में जो बात बोली गई है उसमें कोई फर्स्ट पर्सन यूज होगा तो हम उसको चेंज कर देंगे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अभी एक बार समझ लीजिए, जब भी सेकंड पर्सन यूज होगा तो उसको हम चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और अगर थर्ड पर्सन की कोई बात की गई है वहां पे कोई भी चेंज नहीं होगा। अब एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे ये एक एग्जाम्पल है, she said I have lost my keys. इस सेंटेंस में आई क्या है? फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट वाला। माय क्या है? फर्स्ट पर्सन ऑब्जेक्ट का पार्ट। नो, माय क्या है? पॉजेसिव एडजेक्टिव। हमने पढ़ा था ना डिपेंडेंट वाला, माय कीज, मेरी कीज है तो माय क्या शो कर रहा है हमें? पजेशन। तो ऐसे सेंटेंस में जब भी फर्स्ट पर्सन की बात हो रही है तो वो किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो बोलने वाला कौन है यहाँ सेंटेंस में? शी। तो हम इसको किसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे? शी के अकॉर्डिंग। तो जब हम इसको इनडायरेक्ट बनाएंगे तो it will become she same said, that हम लगाते ही हैं, और शी में चेंज हो गया कौन? आई, क्योंकि उसने अपने बारे में बात बोली थी, फर्स्ट पर्सन ने अपनी ही बात की होगी तभी तो उसने आई यूज किया अपने लिए, और जिसने यूज किया वो कौन है? एक गर्ल है, तो हमने उसकी जगह क्या यूज किया? शी। बाकी चीजों पे अभी नोटिस नहीं करना कुछ भी, आप सिर्फ ये देखो कि पर्सनल प्रोनाउंस और पॉजेसिव एडजेक्टिव कैसे चेंज हो रहे हैं। यहाँ पे उसने क्या यूज किया अपनी कीज के लिए? माय कीज। तो अब जब हम बोलेंगे कि उसकी कीज थी तो हम उसके लिए पजेशन का शी वाला एडजेक्टिव यूज करेंगे, तो वो क्या होता है? हर कीज। माय किस में चेंज हो गया? हर में। उसके लिए वो कीज उसकी थी, बट हम जब उसके बारे में बोलेंगे तो हम कहेंगे उसकी कीज, वो बोलेगी तो कहेगी मेरी कीज, तो माय चेंज हो गया हर। ऐसे ही इन सेंटेंसेस में सिर्फ एक ही पर्सन था, शी, जो बात कर रही थी, तो हमने वहां पे सिर्फ फर्स्ट पर्सन में चेंज किया। फर्स्ट पर्सन हमने किसके अकॉर्डिंग चेंज किया? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ बात करने वाले दो लोग आ चुके हैं, ही और मी। मतलब कोई ही है जो मुझसे बात कर रहा है और उसकी बात मैं बाद में किसी और को रिपोर्ट करके बताऊंगी, तो कैसे चेंज होगा? उसने मुझसे कहा, क्या कहा? You should complete your work. कोई एक पर्सन है वो मुझसे कह रहा है कि मुझे मेरा काम कंप्लीट करना चाहिए, तो जब मैं उसको रिपोर्ट करूंगी तो I should complete my work. उसने जब बोला, उसने क्या कहा? तुम्हें तुम्हारा काम कंप्लीट करना चाहिए। जब मैं किसी को बताऊंगी कि उसने मुझसे क्या कहा तो मैं कैसे बोलूंगी? उसने कहा कि मुझे मेरा काम कंप्लीट करना चाहिए। तो हमने प्रोनाउंस को, प्रोनाउन you को किस में चेंज किया? आई में। और पोजेशन your से पता चल रहा था, यहाँ पे हमने उसको चेंज कर दिया माई में। तो सेकंड पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज हुआ? ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज हो रहा था? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा और सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। थर्ड पर्सन की कोई भी बात होगी तो कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि वो पहले भी प्रेजेंट नहीं था वो कन्वर्सेशन में, अब भी हम उसको इंक्लूड नहीं कर रहे। जैसे ही, she, it, किसी की भी कोई बात होगी वहां नो चेंज। एग्जाम्पल देखते हैं। He told me they will submit their report. उसने कहा कि वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करेंगे। अब वो उसके लिए भी जो बोल रहा था उसके लिए भी वो थर्ड पर्सन ही था। अब मैं जब बता रही हूँ तो मेरे लिए भी वो थर्ड पर्सन ही है, इसलिए हमने यहाँ पे कोई चेंज नहीं किया है। I hope this part is clear to you. अभी एग्जाम्पल से और क्लियर समझेंगे कि चेंजेस क्या हो रहे हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल से। चेंज करना है हमें Direct से इनडायरेक्ट में। पहला सेंटेंस देखते हैं। She said I will bring my book. इसमें आई क्या है? First person. फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो आई किसमें चेंज हो जाएगा? She said that she वुड ब्रिंग माई मतलब उसकी, जब उसने बोला तो हम क्या बोलेंगे, वो अपनी बुक लाएगी। तो माई किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, शी के अकॉर्डिंग। तो शी की बुक क्या बोलेंगे हम उसको, हर। उसने कहा मैं अपनी बुक लेके आऊंगी। हमने कहा, जब हमने उस बात को बताया, मतलब हाँ, जब हमने उस बात को बताया तो हमने क्या बोला, उसने कहा वो अपनी बुक लेके आएगी। उसने कहा मतलब शी अपनी, वो अपनी लेके आएगी, तो शी के अकॉर्डिंग हर। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें दो लोग हैं, ही बात कर रहा है, ये फर्स्ट पर्सन है जो किससे बात कर रहा है, सेकंड पर्सन से। ये कौन है सेंटेंस का, सब्जेक्ट है, और ये है सेंटेंस का ऑब्जेक्ट। उसने क्या बोला, ही ने बोला you should check your answer. अगर दो लोग बात कर रहे हैं, एक ही है वो किसी और से बात कर रहा है, तो वो यू उसी से बात कर रहा है, इसलिए उसके लिए यूज किया होगा उसने। ऐसे ही योर किसके लिए होगा, ये इस मी के लिए। तो ही, उसने मुझसे कहा, ही टोल्ड मी that. अब जब मैं इस बात को, सपोज वो पर्सन मुझसे ये बात बोल रहा था कि मुझे अपना आंसर चेक करना चाहिए, तो उसने क्या कहा, he told me you should check your answer. ये हो गया उसके वर्ड्स में। बट जब मैं किसी को बताऊंगी तो मैं क्या बोलूंगी, he told me that I should check my answer. तो यू किस में चेंज होगा, आई में, क्योंकि वो जिससे बोल रहा था वो पर्सन मैं हूं। तो आई शुड चेक योर किस में हो जाएगा, माई, क्योंकि माई आई का होगा पजेसिव एडजेक्टिव। तो ये हो गया I should check my answers. Next देखते हैं, दे सेड, उन्होंने कहा we have done our assignment. ये हो गया हमारा सब्जेक्ट प्लूरल में। उन्होंने कहा हमें अपना, अ, हमने अपना असाइनमेंट पूरा कर लिया है। तो वी किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, वी क्या है, फर्स्ट पर्सन है प्लूरल का, वो किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, हमारे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट क्या है, दे। तो they said that they had done, our किसमें चेंज हो जाएगा, their assignment. Clear. Next John, John कोई पर्सन है, वो किसी से बोल रहा है he is working on his project. अब आप सोच के देखिए, अगर जॉन अपने ही बारे में कोई बात कर रहा होता तो वो अपने लिए क्या यूज करता, आई। अगर वो किसी और पर्सन से बात कर रहा होता, सेकंड पर्सन वहां अवेलेबल होता, तो वो उसके लिए क्या यूज करता, यू। बट उसने यूज किया ही का। इसका मतलब ये एक थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन को हम किसी में चेंज नहीं करते, वो सेम रहता है। तो क्या हो जाएगा हमारा, John said that he was working on his project, वो अपने काम पे काम, अ, अपने प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है। Now let's look at this example. इसमें वहां पे she use किया था हमने, यहाँ पे इसको हमने ही में चेंज किया है। क्या हो रहा है? He said, कोई लड़का है वो कह रहा है कि I will bring my book, वो अपनी बुक लाएगा। तो ये आई किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा? अब फर्स्ट पर्सन है तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होके क्या हो जाएगा? जब हम बोलेंगे इस बात को तो हम कहेंगे उसने कहा कि वो अपनी बुक लेके आएगा, तो उस वो के लिए क्या यूज करेंगे? ही वुड ब्रिंग माई नहीं, अब हम बोलेंगे उसकी बुक लेके आएगा, तो उसकी मतलब हिज। हिज क्यों यूज किया? क्योंकि ही का पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या आएगा? हिज। सो, तो Indirect Speech में हम बोलेंगे वो उसकी बुक लेके आएगा, तो वो मतलब ही, क्योंकि यहाँ पे मैस्कुलिन है और हिज ही का possessive adjective. Mary said to me, Mary ने मुझसे कहा, you enjoy your time here, तुम यहाँ पे अपना टाइम एंजॉय करती हो। जब हम इसको चेंज करेंगे, यहाँ पे यू कौन है? Second person. सेकेंड पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है? ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्ट कौन है? मी, यानी वो मुझसे ही बात कर रही थी। तो जब मैं चेंज करूंगी तो क्या बोलूंगी? Mary said to me that I enjoyed your, किस में चेंज हो जाएगा? आई का possessive my time here. Clear? दोबारा समझते हैं। मैरी कोई है पर्सन जो बोल रही है किससे? मी, यानी सेकेंड पर्सन से, जो कि मैं हूं। उसने मुझसे क्या कहा? तुम अपना टाइम यहाँ एंजॉय करती हो, तुम तुम्हारा टाइम यहाँ एंजॉय करती हो। तो अब जब मैं इस बात को बोलूंगी तो मैं क्या बोलूंगी? मैं अपना टाइम वहां एंजॉय करती हूँ। तो आई और my. Clear? Next is manager said it has achieved its goal. Manager ने कहा कि उसने कोई चीज है अपना गोल अचीव कर लिया है। मैनेजर अपने बारे में बात कर रहा होता तो किसका यूज करता? आई का। किसी सेकेंड पर्सन से बात करता तो you, but यहाँ उसने इट का यूज किया, जो कोई, अ, ऑब्जेक्ट के लिए कर रहा होगा, कोई मशीन होगी या कुछ भी, तो इट क्या है? नॉन लिविंग थिंग का हमने, अ, मैनेजर ने यूज किया, तो हम उसको चेंज करेंगे किसमें? थर्ड पर्सन है तो कोई चेंज होगा नहीं। यहाँ पे क्या हो जाएगा? It. The manager said, manager ने कहा it had achieved its goal, उसने अपना गोल अचीव कर लिया है। थर्ड, uh, लास्ट एग्जाम्पल है, स्टूडेंट्स सेड, स्टूडेंट्स ने कहा we have lost our way, हमने अपना, हम अपना रास्ता खो गए हैं, हम हमारा रास्ता खो गए हैं। तो हम क्या हो गया?
आई मतलब वी हो गया फर्स्ट पर्सन प्लूरल का, फर्स्ट पर्सन, ये किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा? हमारे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो ये किसमें चेंज हो जाएगा? स्टूडेंट्स सेड दैट। अब स्टूडेंट्स क्योंकि प्लूरल है तो हम इनके लिए क्या यूज करेंगे? वी का दे। दे, और वो अपना रास्ता खो गए हैं तो उनके रास्ते के लिए दे के साथ पॉजेसिव क्या आएगा? Their. They have lost their way. I hope ये वाला पार्ट आपको क्लियर हुआ होगा। एक बार इसका रिकैप कर लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट के, सबसे पहले होता है हमारे सेंटेंस में सब्जेक्ट, सब्जेक्ट, उसके बाद हम यूज करते हैं वर्ब का और ऑब्जेक्ट। अगर सेंटेंस में फर्स्ट पर्सन जो पार्ट है रिपोर्टेड स्पीच का, उसमें फर्स्ट पर्सन की बात हुई है तो वो किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है? हमारे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अगर सेकंड पर्सन की बात हुई है वो होता है हमारा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज, और अगर थर्ड पर्सन की बात हुई है तो उसमें नो चेंज। अब हम देखते हैं और एग्जाम्पल्स। Let's see. She says, उसने कहा आई लाइक चॉकलेट। बाकी पार्ट हम अभी फोकस नहीं करेंगे, सिर्फ हम प्रोनाउंस पे फोकस करते हैं। तो उसने कहा मुझे चॉकलेट्स पसंद हैं, तो वो आई किसके लिए यूज कर रही होगी? अपने लिए। तो जब हम इसको चेंज करेंगे तो यहाँ इसकी जगह क्या लिखेंगे? शी लाइक्स, उसको मत देखिए अब बस सिर्फ प्रोनाउन। तो आई किसमें चेंज हो जाएगा? शी। इसमें देखते हैं अब, ही सेज, वो कहता है I am studying for my exam. पहले सारे सिर्फ पर्सनल प्रोनाउन और पॉजेसिव एडजेक्टिव्स को देख लेते हैं, मार्क कर लेते हैं। इसमें वी हो गया, टू अ पार्टी, आई हो गया, माई हो गया, इसमें आई हो गया और यू, द टेस्ट, इसमें कुछ भी नहीं है, आई कांट अटेंड, इसमें आई। अब देखते हैं, ही सेज, वो कहता है ना, फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो ये चेंज होके क्या हो जाएगा? He says that that he, और उसका एग्जाम है तो ही का एग्जाम क्या लिखेंगे हम, हिज। अब इसको देखो, they will say we are going to the party, तो वी क्या है हमारा, फर्स्ट पर्सन प्लूरल में, वो किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, जो है हमारा दे, तो वी किसमें चेंज हो जाएगा, दे में। We first person है प्लूरल का, इसलिए वो चेंज हुआ हमारे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। इसको देखिए, John says I have finished my homework. I, John ने अपने लिए बोला होगा। लास्ट एग्जाम्पल में देखिए जॉन ने क्या बोला था, जॉन सेड ही। अब उसने थर्ड पर्सन की बात की थी, लेकिन इस एग्जाम्पल में वो अपनी ही बात कर रहा है, तो हम इसकी जगह क्या यूज करेंगे, जॉन क्योंकि मैस्कुलिन है तो हम उसके लिए यूज करेंगे ही। जॉन सेज, इसका ही करेंगे, और उसका काम है तो उसको क्या यूज करेंगे हम, हिज होमवर्क, क्योंकि ही का पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या है, हिज। इसको देखते हैं, मैरी से will say आई। अब मैरी अपने लिए यूज कर रही होगी, और मैरी क्योंकि फीमेल है तो हम उसकी जगह क्या यूज करेंगे, आई का शी, और उसका will help you with. अच्छा, यहाँ पे अगर हम और एक्सप्लिसिटली हम स्टेट कर देते टू मी तो ये और क्लियर होता, मतलब वो मुझसे बात कर रही है तो मी कौन हो गया, सेकंड पर्सन, ये सेकंड पर्सन यूज किया है हमने। यू किसमें चेंज हो जाएगा फिर, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, जो क्या था हमारा मी, तो you change होके क्या हो जाएगा, आई हेल्प। ओके, आई का ऑब्जेक्ट में क्या यूज करते हैं हम, मी, तो she will help me, you नहीं मी, क्योंकि मी है ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होके मेरे लिए मैं यूज कर रही हूँ। ऐसे ही the teacher said the test, इसमें कोई प्रोनाउन नहीं था। हम्म, ही विल से, वो कहेगा क्या, I can't attend the meeting. I वो, okay, she will say, she क्या है हमारा सब्जेक्ट, उसके अकॉर्डिंग आई में जब चेंज आएगा तो वो क्या हो जाएगा, she. She की जगह अब हम आई यूज कर रहे हैं, ये कौन है हमारा फर्स्ट पर्सन, किसके अकॉर्डिंग चेंज हुआ, हमारे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट है शी, तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, she. He says, अब ही लड़का है वो ये बात कह रहा होगा तो आई किसमें चेंज हो जाएगा, ही। तो आज हमने अभी तक पार्ट में क्या कवर किया, पर्सनल प्रोनाउंस और पॉजेसिव एडजेक्टिव्स में कैसे चेंज हम करेंगे। एक और स्लाइड देख लेते हैं, बहुत सिंपल सा पार्ट है। इसमें हम अगर कोई चीज़ हमें डिनोट कर रही होती है कि कोई चीज़ हमसे कितनी पास है डिस्टेंस में या फिर टाइम में, पोजीशन और टाइम में कोई चीज़ पास या दूर कितनी है, उसको हम कैसे चेंज करते हैं। अगर Direct में दिस लिखा हुआ है तो Indirect में क्या हो जाता है, दैट।
Direct में दीज चेंज हो जाएगा those, here, there, now, then, ago, before में चेंज होगा। टुडे मतलब दैट डे, टुनाइट मतलब पुरानी बात हो रही है तो फिर क्या हो जाएगा वो दैट नाइट। लास्ट नाइट किसमें चेंज होगा? The previous night. Last week, next week किसमें चेंज होगा? देखो जहाँ भी लास्ट की बात आ रही होगी वो हो जाएगा द प्रीवियस, और जहाँ भी नेक्स्ट की बात आ रही होगी वो होगा द फॉलोइंग। क्योंकि येस्टरडे एक दिन पहले की बात है, पुरानी बात है, तो हमने फिर से क्या यूज किया? द प्रीवियस डे। और टुमारो क्योंकि अगले दिन की बात है, वहाँ पे हमने क्या यूज किया? The next day. एग्जाम्पल में देखते हैं। शी सेड, साथ में प्रोनाउंस को भी देखते हैं। She said I saw Mary yesterday. उसने कहा कि उसने मैरी को कल देखा था, जो बीत गया कल। तो she said, आई किसमें चेंज हो गया? She, she के अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। और येस्टरडे किसमें चेंज हुआ? The previous day. Next, he said my mother. My उसकी पोजेशन शो कर रहा है किसका? सब्जेक्ट का। तो उसमें हमने, क्योंकि ये ही था, इसका पोजेशन हमने क्या शो किया? His mother. और हेयर किसमें चेंज हुआ? हमने वहाँ पढ़ा अगर हेयर है तो वो किसमें चेंज होगा? देयर में। अगला है John said it is late now. Now किसमें चेंज होगा? देन में। अब देखो इसमें भी इट भी एक प्रोनाउन था, इट में कोई चेंज किया हमने? नहीं, क्योंकि वो एक थर्ड पर्सन में आ रहा है। इसमें देखते हैं he said I saw her a week ago. तीन चीजों में चेंज करेंगे। आई किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। क्या हुआ हमारा? ही। बाकी चीज अभी ना नहीं देखेंगे टेंस वाला। हर, हाँ, he said I saw her. अब ये जो हर की बात कर रहा है वो किसी थर्ड पर्सन के लिए कर रहा है। अगर वो अपने लिए कर रहा होता तो पहली बात तो ऐसे बोलेगा नहीं कि मैंने खुद को ही नहीं देखा, बट अगर यहाँ किसी सेकेंड पर्सन के लिए भी होता तो यू होता, बट यहाँ पे किसी और की ही बात हो रही है, शी से रिलेटेड कोई बात हो रही होगी, तो उसने क्या यूज किया यहाँ पे? हर, यानी ये थर्ड पर्सन है, इसमें भी हम कोई चेंज नहीं करेंगे। अगो किसमें चेंज हो जाएगा? बिफोर में। क्लियर? सो आज का हमारा पार्ट इतना था। एक बार रिकैप करते हैं। सबसे पहले हमने क्या देखा? तो सबसे पहले हमने देखा कि किसी भी बात को कहने के क्या तरीके हो सकते हैं। पहला था जब हम स्पीकर की बात को एग्जैक्ट सेम वर्ड्स में बोलें। दूसरा था जब हम मॉडिफाई करके, थोड़ा चेंज करके तब उसको अपने वर्ड्स में बोलें। इसके हमने एग्जाम्पल देखा था एक।
उसके बाद हमने पढ़ा कि इन दोनों ही बातों में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं। पहला, कोटेशन मार्क्स, Direct अगर हम सेम बात बोलेंगे तो कोटेशन मार्क्स यूज करेंगे, इसमें हम नहीं करेंगे। कॉमा वहाँ यूज होगा, यहाँ नहीं होगा। वहाँ word by word exact same चीज यूज होगी, यहाँ पे नहीं होगी। यहाँ पे सिंपल सेम बात होगी, कोई टेंस नहीं, कोई प्रोनाउन चेंज नहीं, बट यहाँ पे हम उसको मॉडिफाई करके चेंजेस उसमें करेंगे। तो जिसमें कोई चेंज नहीं हो रहा था उस पार्ट को हमने बोला, उस सेंटेंस को हमने बोला Direct Speech है वो, और जहाँ पे चेंज किया है हमने उसको हमने बोला Indirect Speech। इंपॉर्टेंट बात ये है, Direct Speech में इवन पंक्चुएशंस भी सेम रहते हैं, बट इनडायरेक्ट में हम चेंज कर सकते हैं। और मेन बात यह है कि इनडायरेक्ट में बोलते टाइम उसका मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए, जो स्पीकर ने बोला था उसका मीनिंग एग्जैक्टली सेम रहना चाहिए। इसके बाद हमने देखा सेंटेंस के क्या पार्ट्स थे। पहला था रिपोर्टिंग वर्ब और दूसरा था रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टिंग वर्ब क्या था? जो बता रहा है कि आगे क्या बात कही जाने वाली है, और रिपोर्टेड स्पीच क्या है? वो एग्जैक्ट बात जो कही गई है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आगे के टर्म्स, आगे की जो हम स्लाइड्स पढ़ेंगे ना कल, उसमें हम इन्हीं चीज़ों का यूज करेंगे कि कैसे रिपोर्टिंग वर्ब को देख के हम आगे का सेंटेंस चेंज करते हैं और रिपोर्टेड स्पीच में क्या-क्या चेंजेस होते हैं। उसके बाद हमने देखा इस इस बेसिस पे हम चेंज करेंगे, क्या-क्या, टेंस के बेस पे, पर्सनल प्रोनाउन, पॉजेसिव एडजेक्टिव और अगर टाइम और पोजीशन की कोई बात कही गई है तो। उसके बाद हमने पर्सनल प्रोनाउंस और पॉजेसिव एडजेक्टिव बहुत डिटेल में आज कवर करे हैं। आई डोंट थिंक इससे रिलेटेड अब आपका कोई डाउट रह गया होगा। फिर हमने इसका यूजेस देखे कि कैसे फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग और थर्ड पर्सन में कोई भी चेंज नहीं होता। देन हमने एग्जाम्पल्स किए बहुत सारे और लास्ट में हमने पढ़ा कैसे नियरनेस जो डिनोट करते हैं टाइम और पोजीशन के बारे में, उनको हम चेंज करते हैं इनडायरेक्ट में, Direct से इनडायरेक्ट में वो कैसे चेंज होता है। अब इन क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट्स में लिखने हैं कि ये जो प्रोनाउंस और पॉजेसिव एडजेक्टिव हमने यूज किए हैं इनको चेंज करके इनडायरेक्ट में क्या आंसर होगा। कल हम टेंसेज में चेंज करना सीखेंगे, उसको भी हम दो पार्ट्स में ब्रेक करेंगे। पहला सिंपल सेंटेंसेस जो असर्टिव थे उनको बनाना सीखेंगे कैसे चेंज किया जाता है Direct से इनडायरेक्ट में। उसके बाद जो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंसेस थे नीचे वाले पार्ट में हमने देखा इंटेरोगेटिव, एक्सक्लेमेटरी और इंपेरेटिव, उनको हम एक और अगली क्लास में सीखेंगे। And I hope you liked it, so keep learning.